नमस्कार दोस्तों, भारत की डिजिटल मार्केट की अगर हम बात करें तो भारत की डिजिटल मार्केट में विदेशी कंपनियों ने अपना कब्जा जमा रखा है। हम कहीं भी डिजिटल मार्केट में चले जाएं, हमें विदेशी ऐप और विदेशी चीज़ों की ही जानकारी मिलेगी। जहां एक तरफ हम आत्मनिर्भर होने की बात करते हैं तो वहीं दूसरी तरफ हम डिजिटल मार्केट में ये देख रहे हैं कि कहीं ना कहीं हम आत्मनिर्भरता को खो रहे हैं। लेकिन हाल फिलहाल में एक खबर ये भी है कि हम अब आत्मनिर्भर बनने लगे हैं। हम विदेशी कंपनियों के एप्लीकेशंस को टक्कर देने लगे हैं और अपने भारत के आत्मनिर्भर एप्लीकेशंस को लॉन्च करने लगे हैं। पिछले दिनों भारत सरकार और ट्विटर के बीच काफ़ी लंबी तनातनी चली थी और यहाँ तक कि ट्विटर को बैन किए जाने की भी बात होने लगी थी। तो सोचिए, अगर भारत के अंदर ट्विटर, व्हाट्सएप और फेसबुक जैसे एप्लीकेशंस को बैन कर दिया जाए, जो कि मुझे नहीं लगता कि पॉसिबल है। अगर एक बार के लिए हम ये मान लें कि अगर ये एप्लीकेशंस भारत के अंदर बैन हो गए तो क्या होगा, क्योंकि आज के समय में ये एप्लीकेशंस, ये ऐप्स हर किसी व्यक्ति की ज़रूरत बन चुके हैं, किसी भी सामान्य जीवन में ये आवश्यक हो गए हैं। तो कौन से ऐसे ऐप हैं जो इनके स्थान पर यूज किए जा सकते हैं, जो इनके ऑप्शनल की तरह यूज हम कर सकते हैं और जो आत्मनिर्भर हैं, भारतीय हैं। तो आज हम बात करेंगे ऐसी एप्लीकेशंस के बारे में। खासकर मैं तीन एप्लीकेशंस के बारे में आज बात करूंगा जो कि बहुत ही यूजफुल एप्लीकेशंस हैं। Number one, Twitter, WhatsApp and Facebook. Bharat में ट्विटर का ऑप्शन है कू, जिसे 1 मार्च 2020 को अपरामय और मयंक नाम के दो व्यक्तियों ने लॉन्च किया था। भारत के आत्मनिर्भर ऐप कू को अब तक 60 लाख से ज़्यादा लोगों ने डाउनलोड किया है, जिसमें कई सारे खिलाड़ी, अभिनेता और भारत के दिग्गज नेता भी शामिल हैं। कू ने पिछले 14 महीने में 250 करोड़ से ज़्यादा की फंडिंग जमा की थी। और सबसे बड़ी बात यह है कि हमारा कू एप्लीकेशन भारत के आत्मनिर्भर भारत चैलेंज का विनर रह चुका है। तो कू हमारे देश का पहला आत्मनिर्भर एप्लीकेशन है जो ट्विटर एप्लीकेशन को टक्कर दे रहा है। जिस तरह से कू डिजिटल मार्केट में कार्य कर रहा है, ये कहा जा सकता है कि आने वाले समय में पूरे विश्व के अंदर Koo application as a Twitter कार्य करने लगेगा। ये तो देखने की बात होगी, लेकिन उसके बाद मैं सेकंड एप्लीकेशन की बात करता हूं जो हमारे लिए सबसे ज़्यादा नीडेबल है, वो है व्हाट्सएप। तो व्हाट्सएप का भारत के अंदर ऐसा कौन सा ऑप्शनल है जो हम यूज कर सकते हैं, तो वो एप्लीकेशन है संदेश। संदेश भारत सरकार का इंस्टेंट मैसेजिंग ऐप है, जिसके लिए अगस्त 2020 में भारत सरकार ने लॉन्च किया था। शुरुआत में तो इसे सिर्फ और सिर्फ सरकारी अधिकारियों के लिए यूज के लिए दिया गया था, लेकिन उसके बाद में ये लोकल पब्लिक के लिए भी अलाउ कर दिया गया। संदेश एप्लीकेशन की डेवलपर कंपनी है नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर। संदेश को अब तक पचास हजार से ज़्यादा लोगों ने डाउनलोड किया है। इस एप्लीकेशन के यूजर्स इसलिए इतने कम हैं क्योंकि अभी हम इस एप्लीकेशन के बारे में इतने जागरूक नहीं हैं। बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिन्हें पता भी नहीं है कि भारत में व्हाट्सएप का ऑप्शनल संदेश ऐप है जिसे भारत सरकार ने लॉन्च किया है। इसके बहुत सारे फीचर्स व्हाट्सएप की तरह ही हैं, लेकिन कई फीचर्स व्हाट्सएप से डिफरेंट भी हैं। जैसे कि आप व्हाट्सएप में सिर्फ अपने मोबाइल नंबर से ही अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं, लेकिन संदेश एप्लीकेशन में आप मोबाइल नंबर के साथ-साथ अपने ईमेल आईडी से भी अकाउंट को लॉगिन कर सकते हैं। तीसरा सबसे ज़्यादा यूज किया जाने वाला है फेसबुक, और भारत के अंदर फेसबुक का ऑप्शनल है शेयर चैट। शेयर चैट को भारत में अक्टूबर 2015 में अंकुश सचदेव ने लॉन्च किया था, जिसकी डेवलपर कंपनी है मोहल्ला टेक। मोहल्ला टेक कंपनी ने इसको डेवलप किया है और ये भारत का फेसबुक है। शेयर चैट के मंथली एक्टिव यूजर्स 16 करोड़ हैं और ये एप्लीकेशन 15 लैंग्वेजेस को सपोर्ट करता है। इस एप्लीकेशन ने पिछले 6 सालों में 5000 करोड़ से ज़्यादा की फंडिंग जमा की थी। और वहीं इसकी नेटवर्क वैल्यूएशन की बात करें तो इस समय शेयरचैट की नेटवर्क वैल्यूएशन 15,000 करोड़ रुपए है। देखा जाए तो इस छोटे से ऐप ने बहुत बड़ी तरक्की की है और यह कहा जा सकता है कि आने वाले समय में शेयरचैट फेसबुक को टक्कर देगा। टक्कर तो आज भी दे रहा है भारत का आत्मनिर्भर ऐप। सारी चीज़ों को एनालाइज करने के बाद हमारे दिमाग में एक क्वेश्चन ये जरूर आता है कि क्या ये एप्लीकेशंस भी फेसबुक, ट्विटर और व्हाट्सएप की तरह सक्सेसफुल हो पाएंगे। तो इन कंपनियों के सामने सबसे बड़ी दिक्कत जो आएगी वो है नेटवर्क इफेक्ट। नेटवर्क इफेक्ट का मतलब है कि अगर आपके 10 में से 8 लोग ट्विटर यूज करते हैं, व्हाट्सएप यूज करते हैं, तो आप कू और संदेश पर क्यों जाएंगे? क्योंकि आपके 10 में से 8 दोस्त उन एप्लीकेशंस पर हैं ही नहीं, मात्र 2 फ्रेंड ही ऐसे हैं जो इन एप्लीकेशंस का यूज कर रहे हैं। तो इन Indian कंपनीज को आगे पहुंचाने की जिम्मेदारी इंडियंस की ही है, क्योंकि भारत के आत्मनिर्भर ऐप को आत्मनिर्भर लोग चलाना शुरू कर दें और एक नेटवर्क इफेक्ट क्रिएट करें, एक नेटवर्क बनाएं, तो इन एप्लीकेशंस को भी बहुत आगे ले जाया जा सकता है। इसमें यह नहीं है कि फ़ायदा हमारा क्या होगा, बात यह है कि देशभक्ति की बात यह है कि हमारे देश का भी नाम होगा। डिजिटल मार्केट में जहां इंडिया पीछे पिछड़ रहा है, वहीं डिजिटल मार्केट में इंडिया नंबर 1 भी बन सकता है और ये सब हम लोगों की जागरूकता से ही संभव है, क्योंकि भारतीय ऐप को भारतीय ही आगे बढ़ा सकते हैं और दूसरे देश के लोग उसे आगे क्यों बढ़ाएंगे। लेकिन सबसे बड़ा सॉल्यूशन इस नेटवर्क इफेक्ट का ये है कि अगर कोई भी सेलिब्रिटी इन सोशल, social media platforms को ज्वाइन करता है तो उसके फॉलोअर्स भी इन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को ज्वाइन करने लगेंगे। लेकिन यहाँ पर एक क्वेश्चन ये भी उठता है कि एलॉन मस्क क्यों कू एप्लीकेशन को ज्वाइन करेंगे। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं एक नई कंट्रोवर्सी के साथ बहुत जल्द। वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। हमारा भी फायदा, आपका भी फायदा, आप भी नए अपडेट लेते रहिए। जय हिंद, जय भारत।